हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Three Piece Princess Cut का ब्लाउज़ का फुल कटिंग और stitching. तो आप लोग काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे थे फोर्टी साइज़ का three piece princess cut blouse के लिए, और इस ब्लाउज़ में फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो ये देखिए बैक नेक डिज़ाइन है और ये स्लीव्स का डिज़ाइन है। दोनों की ही वीडियो चैनल पर अपलोड है, अगर आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो देखकर आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो ये बैक नेक डिज़ाइन है और ये स्लीव्स का डिज़ाइन है। तो अब मैं इसका फ्रंट पार्ट कटिंग कर रही हूँ Three Piece Princess Cut पर, और ये बैक पार्ट जो है वो चालीस साइज़ का है। तो यहाँ पर देखिए फ्रंट पार्ट को कटिंग करने के लिए हमें अस्तर के कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके रख लेना है। जितना चौड़ाई में हमें कपड़ा चाहिए उस हिसाब से फैब्रिक को आपको फोल्ड करना होगा। कपड़े को अच्छे से फोल्ड करके नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है इस तरह से। इसके बाद देखिए हाई हुक की पट्टी के लिए हाफ इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है यहाँ पर। तो ये मैं बंद भाग की तरफ से कर रही हूँ, आप खुले भाग की तरफ से भी कटिंग कर सकते हैं। अब हमें टोटल लंबाई लेनी है, तो फ्रंट पार्ट में आपको बैक पार्ट से एक इंच बढ़ाकर लेना होता है। बैक पार्ट में मैंने टोटल लंबाई रखी थी साढ़े पंद्रह इंच, फ्रंट पार्ट में रखी है साढ़े सोलह इंच। इस तरह से मैंने देखिए यहाँ पर मार्किंग कर ली है। अब हमें शोल्डर का नाप रखना है। डीप नेक के हिसाब से 40 साइज़ में शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच। आर्म होल आप पौना छः या छः इंच ले सकते हैं। मैंने पौना छः इंच पे मार्क किया है, आप छः इंच भी ले सकते हैं। शोल्डर रखे हैं five point five inch, arm hole लिए हैं five point seven five inch. यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग लेंगे हम दस इंच, चालीस साइज़ का चौथा भाग होगा दस इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है मार्जिन के लिए। मार्जिन आपने बैक में जितना लिया है उतना ही आपको फ्रंट के लिए भी लेना है। कमर बत्तीस इंच है, उसका चौथा भाग यहाँ पर लेंगे आठ इंच और डेढ़ इंच बढ़ाया है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर देखिए मार्किंग मेरी पूरी हो गई है। इसके बाद आपको क्या करना है, ढाई इंच कमर में एक्स्ट्रा लेना है और आर्म होल में एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। आर्म होल साइड से एक इंच लिया है और नीचे कमर की साइड से मैंने ढाई इंच एक्स्ट्रा लिया है। ये हमने प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए लिया है। अब आपको यहाँ पर आर्म होल का शेप दे देना है। तो अभी मैं इस तरीके से दे रही हूँ। आधा इंच अंदर की तरफ लेते हुए आपको बाद में इसमें गहराई भी देनी है फ्रंट पार्ट के लिए। तो नॉर्मल हमारी जो मार्किंग होती है वो मैंने यहाँ पर कर ली है। इसके बाद देखिए आपको इसे इस तरह से कट कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। गले की चौड़ाई का मार्किंग करेंगे। नेक विड्थ रखी है ढाई इंच, गले की लंबाई मैंने सात इंच ली है। देखिए अगर आप गला जो है वो छोटा पहनते हैं तो साढ़े छः या छः इंच ही लीजिएगा। मैंने सात इंच लिया है, सात इंच डीप गला रहता है और नीचे से मैंने इसे तीन इंच लिया है। अगर आप गले की लंबाई चौड़ाई कम पहनते हैं तो आप अपने हिसाब से मार्किंग कीजिएगा।
इसके बाद हमने यहाँ पर बेल्ट के लिए मार्किंग करनी है। देखिए, अगर हैवी साइज़ होता है तो बेल्ट आपको ज़्यादा चौड़ाई में नहीं लेना है। सिर्फ यहाँ पर मैंने साढ़े तीन इंच पे मार्क किया है और यहाँ से किया है तीन इंच। बेल्ट आपको पतला ही लगाना होता है हैवी साइज़ में और इस तरह से मेजरमेंट लेकर हमें मार्किंग करनी है। कमर साइड से तीन इंच और फ्रंट साइड से मैंने साढ़े तीन इंच पे लिया है। ये देखिए, इस तरह से मार्किंग कर दी है मैंने बेल्ट की। अब प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। आधा इंच आर्म होल आप इस तरह से अंदर की तरफ कर लें और जब आप प्रिंसेस कट का पार्ट जोड़ लेंगे उसके बाद आप इसे कट कर करेंगे। अब मैं यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ विड्थ में। विड्थ में चार इंच लिया है। ऊपर से टक्स पॉइंट रखेंगे दस इंच पे। टक्स पॉइंट मैंने दस इंच पे लिया है और यहाँ से आपको साढ़े चार इंच लेना है टक्स पॉइंट वाली लाइन से। इस लाइन को आपको नीचे की तरफ मिलाना होगा इस तरह से और इसके बाद हमें इस लाइन को आर्म होल साइड पे मिला देना है। यहाँ पर मिलाने के बाद आपको देखिए इस तरह पे यहाँ पर टक्स की विड्थ की मार्किंग करनी है। तो ये मैं ले रही हूँ सवा दो इंच। ये देखिए हमने साइड में ये जो टक्स यहाँ पर लेते हैं इसके लिए साइड में इसे बढ़ाया हुआ है। अब आपको हल्के हाथों से प्रिंसेस कट का शेप यहाँ पर बना लेना है इस तरह से। तो ये मार्किंग हमारी पूरी हो गई है। ये टक्स पॉइंट वाली लाइन है, यहाँ से मैंने मार्क किया है साढ़े चार इंच। ये मार्किंग पूरा करने के बाद अब अब हमें इसे कट कर लेना है। बेल्ट को कट करके अलग निकाल देंगे। इसका साइड वाला पार्ट भी हमें कट कर लेना है। इसके बाद देखिए नेक को कट कर लेंगे और फिर प्रिंसेस कट वाले पार्ट को भी कट कर लेंगे इस तरह से। यहाँ से थोड़ा थोड़ा मैं कट कर रही हूँ दोनों तरफ। इसके बाद देखिए मेन फैब्रिक पर रखकर हमें इसे कट कर लेना है। सभी पार्ट मैंने मेन फैब्रिक पर कटिंग कर लिए हैं और इसके बाद हमें इसे जोड़ना है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर देखिए गले को सिलाई लगाकर पलट सकते हैं। मैं इसमें अलग से बाद में क्रॉस पट्टी अटैच करूँगी। सभी पार्ट मेन फैब्रिक पर अच्छे से आपको कट करना है। इसके बाद इसे अस्तर के साथ जोड़ लेना है। एक एक करके सभी पार्ट को अस्तर और मेन फैब्रिक के साथ हमने जोड़ लेना है। इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कट कर दिया है और इसके बाद अब मैं दूसरा वाला पार्ट भी अटैच कर रही हूँ। फ्रंट के दोनों पार्ट अटैच करने के बाद बेल्ट भी अटैच कर लेना है अस्तर के साथ। इसके बाद देखिए दोनों तरफ के बेल्ट अटैच करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। बेल्ट अटैच करने के बाद अब हमें कटोरी वाला पार्ट मेन फैब्रिक के साथ अटैच करना है। तो यहाँ पर देखिए दोनों पार्ट को बराबर करके रख लेंगे।
दोनों पार्ट देखिए कटोरी के मैंने तैयार कर लिए हैं। अब हमें इसे अटैच करना है तो नीचे से ऊपर की तरफ अटैच करेंगे। यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमने प्रिंसेस कट वाले पार्ट को अटैच करना है। कोई से भी पार्ट को आपको खींचना बिल्कुल भी नहीं है, बराबर करते हुए ही अटैच करना है। अब देखिए आर्म होल वाला जो हिस्सा है इसे आपको इस तरह से छांट लेना है। ये देखिए कट करके हम इसे बराबर कर लेंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। ये पार्ट अटैच करने के बाद अब हमने बेल्ट अटैच करना है। आधा इंच का मार्जिन रखते हुए देखिए बेल्ट को इस तरह से लगा लेंगे। बेल्ट के ऊपर डबल सिलाई लगाएंगे। साइड से भी हम बेल्ट को थोड़ा कम करके इसका एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो कट कर देंगे सिलाई लगाने के बाद। इसी तरह से हमें दूसरा वाला पार्ट भी जोड़ लेना है। दोनों पार्ट देखिए मैंने तैयार कर लिए हैं और इसके बाद अब हमने हाई हुक की पट्टी अटैच करनी है। तो अस्तर के कपड़े में से दो पट्टियां निकालेंगे जिनकी चौड़ाई होगी ढाई इंच। दो से ढाई इंच की चौड़ाई में पट्टी आपको लेनी है। एक पट्टी को मेन फैब्रिक के साथ अटैच करेंगे इस तरह से। चारों तरफ से सिलाई लगाकर इसे कवर कर लेंगे। ये हमारी हाई की पट्टी रहेगी और इसे आप दोनों पार्ट में से किसी भी तरफ अटैच कर सकते हैं। तो मैं इस तरफ कर रही हूँ। पट्टी को नीचे की तरफ रखेंगे और ऊपर की तरफ इसे आपको पलट लेना है। ये देखिए इस तरह से ऊपर की तरफ रखते हुए पट्टी को आपको सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद देखिए अब हमें दूसरी तरफ से पट्टी को जोड़ लेना है। दूसरी तरफ हुक की पट्टी डबल फोल्ड करके लगानी है और एक सिलाई इस तरफ करते हुए लगाएंगे। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई ऊपर से लगा लेंगे। हाई और हुक की पट्टी अटैच करने के बाद अब देखिए गले में लगानी है हमें क्रॉस पट्टी। गले में लगाने के लिए आप सीधी पट्टी ना लें, गले में लगाने के लिए आपको क्रॉस में पट्टी को कट करना होता है, तिरछी पट्टी लेनी है। पट्टी को अटैच करने के बाद आपको एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए लगानी है। छोटे छोटे कट लगाकर पट्टी को हम पलट लेंगे और पलटने से पहले आपको आपको इसका एक्स्ट्रा कपड़ा छांट लेना है। छोटे छोटे कट लगा देने हैं जिससे कि पट्टी आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। तो देखिए गले में बहुत ही फिनिशिंग के साथ नेक पट्टी बनके तैयार हो गई है और इसी तरीके से आपको दूसरे साइड की भी गले में पट्टी लगा लेनी है। दूसरी तरफ की पट्टी अटैच करने के बाद अब हमें नीचे की तरफ कमर पट्टी लगा लेनी है। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें पट्टी को अटैच करना है और इसके बाद पट्टी को एक सिलाई इस तरफ करते हुए लगा लेनी है। कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे।
तो देखिए कमर पट्टी लगकर तैयार हो गई है। इसी तरह से दूसरी तरफ की पट्टी भी लगा लेंगे। फ्रंट पार्ट बनकर के तैयार हो गया है। अब मैं यहाँ पर शोल्डर अटैच कर रही हूँ, तो ऊपर से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए शोल्डर को अटैच करेंगे। इस पर डबल सिलाई लगानी है। शोल्डर अटैच करने के बाद अब हमें स्लीव्स लगानी है। उससे पहले हम एक्स्ट्रा कपड़ा यहाँ पर छांट लेंगे। तो सेंटर में, बैक पार्ट के सेंटर में एक मार्किंग करके यहाँ पर पिन अटैच करेंगे। उसके बाद चेक करेंगे साइड में कितना एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है। तो मैं यहाँ पर अंदाजे से कट कर रही हूँ, आप मेजरमेंट लेकर कट करें, कहीं मार्जिन वाला पार्ट कम ना हो जाए। तो आप पहले नाप लीजिएगा, आपका मेन फिटिंग का नाप और मार्जिन का नाप, उसके बाद ही एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे छाटिएगा। सेम हमें दूसरी तरफ से भी कर लेना है, एक्स्ट्रा कपड़ा छांट करके आर्म होल्स तरफ से भी इसे बराबर कर लेंगे ताकि हमारा आर्म होल्स वाला जो जॉइंट है वो बिल्कुल बराबर आए। दोनों तरफ का एक्स्ट्रा फैब्रिक छांट लेने के बाद हमें शोल्डर पे भी अगर कोई पार्ट बाहर की तरफ आ रहा है तो इसे भी कट करके बराबर कर लेना है। अब हम स्लीव्स का करेंगे सेंटर मार्क और यहाँ पर हम रखेंगे स्लीव्स का सेंटर। यहाँ से हमें स्लीव्स को अटैच कर लेना है। तो आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें स्लीव्स को अटैच करना है इस तरह से। इसी तरह से दूसरी तरफ से भी हम स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। कोई भी पार्ट को आपको खींचना नहीं है, बराबर से रखते हुए ही अटैच करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर स्लीव्स अटैच कर ली है। अब देखिए साइड में भी सिलाई लगा दी है। साइड में सिलाई लगाने के बाद हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। तो बिल्कुल कॉर्नर पे ही सिलाई लगाएंगे, ज़्यादा मार्जिन आपको नहीं लेना है। दोनों तरफ कॉर्नर पे सिलाई लगा देंगे ब्लाउज़ के सीधी साइड। अब हम ब्लाउज़ को उल्टा कर लेंगे। तो इस तरह से हमें अपने ब्लाउज़ को देखिए यहाँ पर उल्टा कर लेना है। अच्छे से बैक पार्ट को बाहर की तरफ निकाल लेना है और कॉर्नर पर एक सिलाई लगा देनी है। तो फिटिंग लगाने से पहले आप यहाँ पर कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकालते हुए सिलाई लगा लें। इसके बाद देखिए हाई की पट्टी को छोड़कर आपको चेस्ट और वेस्ट का मेजरमेंट लेना है। चेस्ट का लिया है दस इंच, कमर का लिया है आठ इंच। स्लीव्स राउंड आपका जितना भी होता है उसका हाफ लीजिएगा। मैंने यहाँ पर साढ़े छः इंच पे मार्क कर दिया है। इसके बाद अब हमें फिटिंग की सीधी सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से देखिए फिटिंग की सिलाई मैंने लगा दी है और इसके बाद अब हमें यहाँ पर भी सिलाई लगा देनी है। तो इसी के साथ मेरा ये ब्लाउज़ बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये पैटर्न कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।